जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब परिवार में। आज जो विषय है वह सभी गृहस्थों के लिए है और यह विषय हर उन व्यक्ति के लिए अत्यधिक आवश्यक है जो जगह जगह भटक रहे हैं, जिनको काफ़ी अधिक कष्ट है, तकलीफ है, उनके लिए, उनके साथ कुछ ऐसी अभिचारिक समस्याएं हैं जिनका कोई निदान नहीं हो रहा है, उनके लिए है आज का वीडियो डेडिकेटेड है। आप इस वीडियो को ऐसे व्यक्ति के साथ पूरे तरीके से शेयर कर सकते हैं ताकि उनको इस विषय में अच्छी तरीके से जानकारी प्राप्त हो और अपना वह निवारण कर सकें। इससे पहले कि इस विषय को आरंभ करें, मैं आप सभी से निवेदन करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें। आपको कोई प्रश्न हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से हमारे ग्रुप को अच्छे से ज्वाइन कर सकते हैं, वहां हमसे, हमारे साधक परिवार से बातचीत कर सकते हैं। विषय है बटुक भैरव के हृदय का जितना ज़्यादा हो सके सही तरीके से प्रयोग करना और अपने कष्टों से मुक्ति पाना। यह विधान किसी भी साधक के द्वारा, चाहे स्त्री हो या पुरुष हो, उनके द्वारा यह किया जा सकता है। विशेष रूप से ध्यान रखना है यहाँ पर कि जो भी व्यक्ति अभिचार से ग्रसित है, अगर आपके ऊपर तंत्र मंत्र का प्रयोग किया हुआ है तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है कि आपका आभा मंडल काफी अधिक कमजोर हो जाता है, जिसके कारण चाहे आप स्त्री हो या पुरुष हो, जब भी आपके ऊपर अभिचारिक गतिविधियां की जाती हैं शत्रु के द्वारा, शत्रु तांत्रिक के द्वारा अभिचारिक क्रियाएं जब की जाती है तो आपका शरीर काफी अधिक भारी हो जाता है, आप झूमने लगते हैं, क्रोध तत्व की मात्रा बढ़ जाती है, क्रोध आने लगता है, चिड़चिड़ापन बढ़ जाता है, इस प्रकार की चीजें होने लगती हैं। तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है कि आप बहुत जगह दिखा लिए, आपको कुछ समय के लिए राहत मिला, फिर नहीं मिल रहा है राहत, तब क्या करेंगे? दोबारा एक आता है कि चलिए ऐसा होता है कि हम कुछ पाठ पूजा किए कुछ समय के लिए तो सही हो गए, फिर दोबारा वही परिस्थिति उत्पन्न हो जा रही है। अब यहाँ पर कारण यह आता है कि आपके शरीर में जो भी अभिचारिक गतिविधियां की गई हैं, जो भी अभिचारिक प्रक्षेपण है, उसकी मात्रा समय समय पर बढ़ाई जाती रहती है। बार बार उसके उसके ऊपर जो है आप कुछ भी करके उसको जब मात्रा को कम करेंगे, आपके शत्रु जो है वह कुछ ना कुछ नया प्रयोग डाल के उसको फिर बढ़ा देंगे, आप पुनः पुनः फिर से जो है आपका शरीर कमजोर हो जाएगा। ऐसी स्थिति में यह जरूरी हो जाता है कि आप स्वयं को सबल कर लें। आप स्वयं जो है अपने आभा मंडल को, अपने शरीर को, अपने सूक्ष्म शरीर को, अपनी प्राण ऊर्जा को इतना संतुलित कर लें, इतना मजबूत कर लें कि शत्रु के द्वारा की जा रही हुई जो भी अभिचारिक गतिविधि है वो आपको प्रभावित न कर पाए। अब यह दो तरीके से हो सकता है, या तो आप किसी की सहायता लेकर के करें जो आपको इस स्तर तक सहायता कर पाए, या तो आप स्वयं कर लें। किसी से सहायता अगर हो जाता है तो उनकी अपनी विधि होगी। स्वयं से कैसे करेंगे उसके लिए पहले से इस चैनल पर चार से पांच अलग अलग वीडियो, मुझे लगता है दस से भी अलग अधिक वीडियोज होंगे चैनल पर। आज का यह विधान जो बता रहे हैं यह पूर्ण रूप से हर व्यक्ति के लिए है, जिसमें कोई विधि निषेध नहीं है। एक तरीके से बोला जाए तो आर या पार वाली स्थिति के लिए है कि भाई करना है तो करना है। और एक बात याद रखिएगा कि बटुक भैरव एक ऐसी शक्ति है, एक ऐसी महाशक्ति है जो कि नाम तो है बटुक भैरव, है तो उनका सोलह वर्षीय स्वरूप उनका माना जाता है, बाल स्वरूप एक माना जाता है, एक युवा का बाल स्वरूप माना जाता है। लेकिन जब अपने भक्तों को अभय देने पर आते हैं और शत्रुओं के दमन हेतु आते हैं, जो गलत होता है उनको दंड देने हेतु जब आते हैं, अपने शक्ति पे आते हैं, तो फिर वो कुछ नहीं देखते, बड़े से बड़े तांत्रिक मुंह की खाते हैं। इसलिए निश्चिंत होकर के आप इस प्रयोग को कीजिए। आप सही होने चाहिए और अपने शरीर में इतना सामर्थ्य आपका होना चाहिए कि आप इस प्रयोग विधि को कर सकें। इस प्रयोग को आप घर में तभी करें जब आपका घर अभिचार से मुक्त हो। अगर घर पे अभिचारी क्रियाएं हैं, घर में परेशानी है, तो इसको शिव मंदिर में कीजिए या फिर महाकाली के मंदिर में कीजिए या फिर किसी भी मंदिर में कीजिए। करना क्या है आपको इसमें और किन किन चीज़ों का आवश्यकता होगी, कैसे कैसे करना है। घर अगर अभिचार से मुक्त है, घर में परेशानी नहीं है, सिर्फ आपके शरीर पे है, तो आप इसको घर में कर सकते हैं, नहीं तो आप बाहर कीजिए। पहला प्रयोग तो आपको बाहर ही करना चाहिए। आपको 11 दिन या 21 दिन का संकल्प लेना है। हम बोलेंगे अभिचार की मात्रा तक बहुत अधिक है तो 11 दिन का पहले छोटा संकल्प लीजिए, बाद में फिर जब दोबारा लीजिएगा तो 21 दिन का संकल्प लीजिएगा। आप स्त्री हो या पुरुष हो, वस्त्र इसमें आप पीला या लाल रखिए। लड़कियां सूट पहन ले, सूट सलवार पहन ले। अगर आप स्त्री हैं, साड़ी पहनती हैं तो पीला या लाल साड़ी का प्रबंध कर लें। आसन ऊन का होना चाहिए या कंबल का होना चाहिए। कंबल का आसन आप चाहें तो लाल या पीला कंबल वाला आसन एक ले लीजिए, या फिर कुसा का जो आसन आता है वह ले लीजिए। मंदिर में बैठेंगे तो दिशा का कोई भी निषेध नहीं है, आप देवता की ओर मुख करके बैठ सकते हैं। मंदिर किसी भी देवता का हो, हनुमान जी का हो तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। बस मंदिर होना चाहिए, घर के बाहर में आपको करना है। इसमें आपको प्रतिदिन जो है एक छोटा सा हवन करना होगा। इस छोटा सा हवन को करने के लिए आपको रोज जो है कम से कम दो तीन गाय के गोबर के उपले लगेंगे। थोड़ा सा आपको इसमें घी लगेगा, कपूर लगेगा। यह रोज आपको रखना है। यह काम भी आपको मंदिर में ही करना है। गंगा जल आपके पास होना चाहिए प्रत्येक दिन। भोग लगाने के लिए घर से आप किशमिश लेकर के जा सकते हैं, या आप अगर सामर्थ्य है आपके भीतर, शरीर में इतना सामर्थ्य है, तो आप कुछ भी मीठा भोग जो है लेकर के बना के लेके जाइए। जैसे मीठा रोट बनाया जाता है, गेहूं का आटा में गुड़ को और घी को अच्छे से मसल करके और उसको फिर जो है रोटी जैसा बना करके उसे ले जा करके भोग में लगा सकते हैं। भोग आप हनुमान जी का मंदिर है तो हनुमान जी को तुलसी पत्र डाल के चढ़ा दीजिए, और एक दूसरे जगह में सेम भोग को रखना है भैरव जी के नाम से, जहां आप पाठ करने के लिए बैठेंगे। और उस भोग को जो भैरव जी के नाम से रखे हैं वह पूरा का पूरा भोग, ध्यान रहे आपको इस पूरे अनुष्ठान काल में खुद नहीं खाना है, बल्कि किसी भी कुत्ते को खिला देना है। कोई भी कुत्ता जो हो मंदिर के आसपास में जो मिल जाए उसको डाल दीजिए, उसको खिला दीजिए। उसमें थोड़ा सा गंगा जल जरूर डाले रहेंगे।
अब आप जब पाठ करने बैठेंगे तो संकल्प किस प्रकार से लेना है, हाथ में सिक्का जरूर लें, पाँच का सिक्का लीजिए, दस का सिक्का लीजिए, एक का सिक्का लीजिए, जरूर सिक्का हाथ में लेंगे, फूल लेंगे, चावल थोड़ा सा लेंगे बिना टूटा हुआ, बासमती चावल को हल्दी से पीले रंग से रंग करके रखिए, उसी को अक्षत में लेना चाहिए आपको। जो जो सामग्री हम बीच बीच में बता रहे हैं उसको वीडियो सुनते हुए आप लिख लीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि हाँ आपको छुटकारा मिले इन सभी अभिचारी गतिविधियों से, तंत्र मंत्र से, तो आप इसको कीजिए, पूरा सुन के करिए, आवश्यकता है तो। अगर आप दूसरे के ऊपर निर्भर रहना चाहते हैं, आपके पास बहुत पैसा है, आप लुटाना चाहते हैं, बड़े बड़े तांत्रिकों के पास जाने के लिए आपके पास पैसा है, समय है, पचास हजार लाख लाख रुपए देने का आप दीजिए, आपकी मर्जी। लेकिन आपके अंदर यह आपकी इच्छा हो, भगवती की कृपा हो, सद्बुद्धि हो कि स्वयं से करना है, तो आप पूरे वीडियो को सुनिए, चीज़ों को लिखिए, तैयारी कीजिए, मनोबल को पूरे तरीके से मजबूत कीजिए और टूट पड़िए। जो स्वयं की रक्षा करता है भगवान भी उसी का साथ दे करके उसको खड़ा करते हैं, उसके पीछे खड़े होते हैं। जो दूसरे के ऊपर निर्भर रहते हैं उनको कोई नहीं बचा सकता। लोग लूटेंगे, लूटते रहिए, आपकी इच्छा। तो हाथ में सर्वप्रथम अक्षत, पुष्प और सिक्का एक जरूर लेना है, हाथ में लेकर के सर्वप्रथम आपको संकल्प करना है। आसन पे पहले बैठेंगे, संकल्प करेंगे। संकल्प से पहले आप अपने ऊपर गंगा जल छिड़क लीजिए, किसी मंत्र की आवश्यकता नहीं, मैं कोई मंत्र नहीं बोल रहा, बिल्कुल सरल विधि, कोई नया व्यक्ति भी सुन रहा हो तो ऐसे कर ले। हाथ में अक्षत फूल और सिक्का लेकर के यह संकल्प करना आपको बोलना है कि मैं अपना नाम बोलेंगे, मैं अपने ऊपर जिस भी शत्रु के द्वारा, मेरे शरीर के ऊपर जिस भी शत्रु के द्वारा जो भी अभिचार कर्म किया गया है उसके समूल नाश हेतु और संपूर्ण तरीके से रक्षण प्राप्ति हेतु, बटुक भैरव बाबा की कृपा प्राप्ति हेतु, भविष्य में हर प्रकार से रक्षण हेतु, अपने शरीर, अपने आ, मानसिक अवस्था, हर चीज के रक्षण हेतु बटुक भैरव के हृदय स्रोत का पाठ करने का यथाशक्ति संकल्प लेता हूँ या लेती हूँ। यही इतना बोलना है। और बोल करके वह जो अक्षत फूल इत्यादि लिए हों, एक थाली रखिए, उस थाली में आप उसको रख दीजिए। उसके पश्चात सर्वप्रथम मानसिक रूप से गुरु स्मरण कीजिए। गुरु अगर आपके हों तो ठीक है, नहीं तो आप दत्तात्रेय भगवान को गुरु रूप में स्मरण कीजिए। गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु जो मंत्र है उसको बोलते हुए दत्तात्रेय भगवान का स्मरण कीजिए, उनसे आशीर्वाद लीजिए कि हे भगवान दत्तात्रेय, आप संपूर्ण विश्व में विश्व गुरु हैं के रूप में आप स्थापित हैं, कृपा करके मुझे आशीर्वाद दीजिए और यह आदेश दीजिए कि हम बटुक भैरव के हृदय स्रोत का पाठ करके इसकी कृपा से, इस स्रोत की कृपा से और बटुक भैरव की कृपा से जो भी मेरे संकल्प है उसे मैं पूर्ण कर सकूं और बटुक भैरव की कृपा को प्राप्त करके अपने शत्रु का समूल नाश कर सकूं। यह आपको सर्वप्रथम गुरु स्मरण करके करना है। फिर गणपति का स्मरण कीजिए। गणपति जी का स्मरण आपके जिस मंत्र, जो भी मंत्र आपको आता हो, गजाननम भूत गणादि सेवितम, जो भी मंत्र आपको आता है उस मंत्र से गणपति का स्मरण कर लीजिए। फिर अपने कुल के देवी देवताओं का स्मरण कीजिए। कुल के देवी देवता आपको अगर पता है कि कौन है तो ठीक है, नहीं पता है तो आप मन में यह बोलिए कि हे मेरी कुल के रिश्ता शक्ति आप जो कोई भी हो, जहाँ कहीं भी हो, मुझे आपके विषय में नहीं पता, लेकिन मैं मानसिक रूप से हृदय से आपका स्मरण करता हूँ, करती हूँ। हे भगवती, कृपा करके मुझे आशीर्वाद दीजिए। आपके कुल वंश में मैं जन्म लिया हूँ, ली हूँ। कृपा करके अपना आशीर्वाद दीजिए कि मैं इन सभी से मुक्त होकर के आजीवन अच्छे प्रकार से भगवती की सेवा कर सकूं, अच्छा जीवन जी सकूं और अपने जीवन के उद्देश्य को प्राप्त कर सकूं। यह बोलना चाहिए। मानव जीवन सिर्फ और सिर्फ यही सब करने के लिए नहीं मिला है, कुछ उद्देश्य होगा जब उनकी कृपा से ही आपको उसके विषय में पता चलेगा, तो यह बोलना चाहिए। इतना करने के पश्चात जो है आपको फिर जिस भी मंदिर में बैठे हैं वहाँ के जो भी देवी देवता हों, चाहे वो महाकाली का मंदिर हो, शिव जी का हो, हनुमान जी का हो, भैरव जी का हो, उनका स्मरण करना चाहिए, उनको प्रणाम करना चाहिए और उनके नाम का दीपक शुरू में ही पहले जला देना चाहिए। दीपक कौन सा लगेगा, जिस भी देवी देवता का मंदिर हो उनका एक दीपक आप तिल तेल का या सरसों तेल का आप जला दीजिए या घी का, जो भी आपका सामर्थ्य हो उनका दीपक पहले से जला दीजिए। जहां आप पूजा करने के लिए बैठेंगे वहां पर आप भैरव जी के नाम से चौमुखा दीपक जलाएंगे सरसों तेल का। दिया थोड़ा सा मीडियम साइज का लीजिएगा ताकि डेढ़ दो घंटे तक वह दीपक जल सके। बाती उसमें कलावा का बनाइए चाहे रुई का बनाइए, कोई दिक्कत नहीं है। हर बाती को डबल रखिएगा, यानी आठ बाती लगेंगे, हर एक बाती को दो डबल कर करके चारों तरफ चारों मुंह में लगा करके जला करके रखेंगे। चावल के ऊपर में या फिर काले तिल के ऊपर में उस दीपक को रखिएगा, प्लेट में ही रखिए, बाद में उसको आप रख सकते हैं अलग। उसके पश्चात जो है संकल्प इत्यादि ले लिए, आरंभ के सभी पूजन को कर लिए। अब जो है आपको जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बटुक भैरव के हृदय का जो है लिंक दिया हुआ, पीडीएफ का लिंक दिया हुआ है, उसको आप डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकलवा के रखिए। उसमें आरंभ में जो विधि विधान बताए गए हैं उन सभी को सर्वप्रथम कर लीजिए, पाठ कर लीजिए। न्यास करने के लिए जो बताया गया है बहुत ही सामान्य रूप से न्यास है, उसको कर लीजिए। न्यास कैसे करना है उसे सुन लीजिए। शुरू में देखिए बटुक भैरव हृदय स्रोत के बाद से गणेशाय नमः, उमा महेश्वरभ्याम नमः, गुरुवे नमः, श्री भैरवाय नमः दिया है। पूर्व पीठिका जो है वो आप पढ़ लेंगे, श्री देवी वाच वह पढ़ लेंगे, श्री शिव वाच पढ़ लेंगे। फिर जो है साविधि हृदय स्रोत विनियोग, इसमें जो है विनियोग करने के लिए हाथ में जल लेते हैं, जल लेकर के हम मंत्र पढ़ते हैं। विनियोग का जो मंत्र है वो मत्स्य श्री बटुक भैरव हृदय स्रोत श्री बृहदानन करीषि अनुष्टुप छंद श्री बटुक भैरव देवता अभिष्ट सिद्धार्थे पाठ्य विनियोग। यह बोल करके वह जल जो है चौमुख दिए जो जला रहे होंगे उसके पास में गिरा देंगे। फिर जो ऋषि इत्यादि न्यास है, यहाँ सिर्फ ऋषि इत्यादि न्यास ही कीजिए, बाकी हृदय न्यास, अंग न्यास, कर न्यास सब छोड़ दीजिए, केवल इतना ही करिए। तो यहाँ पर जहाँ लिखा है नमः सिरसी, वहां पे अपने सर को छुए, नमः मुखे, मुख के पास हाथ को ले जाए। हृदय बोलते हुए श्री बटुक भैरव देवता है नमः हृदय, तो हृदय को स्पर्श कीजिए। फिर है विनियोगाय नमः सर्वांगे, तो संपूर्ण शरीर को एक बार स्पर्श कर लीजिए। अब उसके पश्चात जो है आपको आरंभ करना है। पहला श्लोक से लेकर के चौदहवां श्लोक तक जो है आपको पाठ करना है। पाठ आप कैसे करेंगे, तो आपको हाथ में ध्यान रखेंगे, यहाँ पे हाथ में कम से कम आपको 18 लौंग लेना है, ठीक है, और एक कपूर का ढेला लेना है। इस बात का ध्यान रखेंगे, 18 लौंग लेना है और एक बड़ा कपूर का ढेला लेना है। और उसको लेने के पश्चात उसको हाथ में लिए हुए ही इसका बटुक भैरव के हृदय स्रोत का एक नंबर श्लोक से जो लिखा है ना, ओम प्रणवेशः शिरः पातु, यहाँ से लेकर के चौदहवां जो श्लोक है रक्ष महाकाल महाकाल रक्ष माम काल संकटात, यहाँ तक जो है आपको पाठ करना है। कितना बार करना है? कम से कम 27 बार, अधिक से अधिक 108 बार। 108 बार करते हैं तो अति उत्तम होता है। यह पाठ आप 108 बार या 27 बार, जितना आपका सामर्थ्य हो, 27, 54, 108, 81, जितना आप कर सके किए। इसीलिए हम संकल्प में यथाशक्ति बुलवाए हैं। रोज आप बढ़ाइएगा या कम मत करिएगा। ऐसा कर सकते हैं कि शुरू में 27 किए, बाद में आपका सामर्थ्य बढ़ा तो आप 54 करने लगे, फिर आपका सामर्थ्य बढ़ा 108 करने लगे, यह आप कर सकते हैं। लेकिन ऐसा मत करिए कि पहला दिन आप 108 किए, अगला दिन से 27 कर रहे हैं, यह मत करिएगा। बढ़ाना चाहिए, घटाना नहीं चाहिए। तो इस प्रकार से आप जो है 108 पाठ करेंगे। गिनती गिनने के लिए कुछ आप रख सकते हैं, जैसे कि 10 सुपारी रख लिए या कुछ फूल रख लिए, अपने हाथ पे उंगली पे गिनती कर लिए, वो अपने समझ से आप गिन लीजिएगा। इस प्रकार से आप जो है 108 पाठ पहले पूर्ण कर लिए। पूर्ण करने के बाद एक मिट्टी का दीपक रखिएगा खाली, उसमें कपूर और उस 18 लौंग को डाल दीजिए। डालने के पश्चात सर्वप्रथम हाथ में पुनः जल लेकर के जो वह चौमुख दिया जल रहा है वहां पे समर्पण कीजिए। भैरव चौमुख दिया भैरव का स्वरूप होता है, वहां समर्पण कीजिए। और उसके पश्चात जो है वहीं पर जो है उस लौंग और कपूर को जला दीजिए। इतना करना है आपको। यह काम आप कम से कम 11 दिन, 21 दिन या जितना आपका सामर्थ्य हो उतना दिन तक करना चाहिए। कम से कम पहला बार तो 11 दिन का ही कीजिए, अगला बार से 21 दिन का करना चाहिए। यह काम आपको कम से कम 3 बार करना है, यानी यह अनुष्ठान आप 3 बार करेंगे। यह तो पहला हो गया कि आप इतना कर लिया। अब उसके बाद हवन वाली विधि जो है वह कैसे करनी है। इतना जो है समर्पण इत्यादि करने के बाद 11 जो है आपको लड्डू बनाने हैं। लड्डू कैसे बनाना है? काला तिल लेंगे, उसमें काला तिल जैसे कि आप आधा किलो काला तिल ला लीजिए, उसमें 250 ग्राम गुड़ जो है वह मिला लेना है और 250 ग्राम गुड़ और 125 ग्राम उसमें देसी घी, शुद्ध घी जो है मिला करके लड्डू बना लेना चाहिए। उसमें थोड़ा सा गंगा जल डाल के अच्छा सा लड्डू बना लीजिए। रोज आपको 9 लड्डू का जरूरत पड़ेगा, 9 लड्डू रोज आप लेकर के जाएंगे वहाँ पे किसी भी जगह में। यह आप अगर अनिवार्य रूप से करते हैं तो अति उत्तम है। यह छोटा सा जो है गाय का गोबर का उपला जला करके उसमें इसकी आहुति देनी है, यह आपको करनी चाहिए। तो सर्वप्रथम आप मंदिर में ही किसी जगह पर आप देख लीजिए कहाँ पर आप जला पाएंगे, तो गाय गोबर के उपले को जला दीजिए और हर लड्डू को हाथ में लेकर के अपने सर से लगा के एक बार सिर्फ उसको उल्टा घुमाना है, ध्यान रहे उल्टा घुमाएंगे। और उल्टा घुमाते हुए भैरव जी के नाम से कोई मंत्र पढ़ने का जरूरत नहीं है, सिर्फ बटुक भैरव के नाम से या ओम बटुक भैरवाय नमः या ओम भी मत ही बोलिए, बटुक भैरवाय नमः सिर्फ बोल करके, या आप मन में यह बोल करके हे बटुक भैरव आपको यह भोग समर्पित है, कृपया आप इसे स्वीकार करें। यहाँ बोलते हुए आप जो गाय गोबर उपला जलाए हैं उसमें डालते जाइए। नौ बार यह क्रिया करनी है। उसके बाद हाथ में जल लेकर के अग्नि के चारों ओर प्रक्षालन करेंगे, क्लॉकवाइज घुमाते हुए तीन बार है जो है उसको गोल गोल घेरा घेर देंगे, बांधना जो बोलते हैं जल से। और फिर वहां प्रणाम करके भैरव जी को, उसके बाद आप घर वापस आ जाएंगे। दो से तीन घंटा आपको मैक्सिमम लगेगा। अगर बहुत बृहद करते हैं तो एक सौ आठ पाठ करते हैं तो सत्ताईस करेंगे तो कम लगेगा। ध्यान रहे सत्ताईस कीजिए, चौवन कीजिए, एक सौ आठ पाठ कीजिए, लड्डू नौ ही रहेगा, ठीक है। अंतिम दिन जब आप यह काम करेंगे तो अंतिम दिन आप जो है जिस भी देवता का मंदिर हो, चाहे वो काली जी का हो, शिव जी का हो, भैरव जी का हो, कम से कम अंतिम दिन जो है आधा किलो से एक किलो लड्डू ले जाना चाहिए या फिर सवा किलो तक लड्डू ले जाना चाहिए। भोग लगा करके वह लड्डू वहाँ के पुजारी जी को दे दीजिए कि सभी को आप बांट दीजिए, कोई भी प्रसाद घर नहीं लाना है, इतना आपको ध्यान रखना है। यह काम आप तीन बार कंप्लीट करेंगे, यह साधना आप तीन बार पूर्ण कर लेंगे। अंतिम दिन जो है लड्डू इत्यादि का भोग लगा के कुछ दान करना चाहिए। उस दिन दान में यथाशक्ति आप जो दे सकते हैं, अपने शरीर से स्पर्श करवा के अन्न दान कर दीजिए, वस्त्र दान कर दीजिए, गरीबों को आप चाहे एक ही गरीब को भरपेट खाना खिला दीजिए। जीव की सेवा जरूर कीजिएगा। इस पूरे काल में जितना ज़्यादा हो सके एक भी कुत्ता को नमकीन बिस्कुट जरूर खिलाना चाहिए। नमकीन बिस्कुट खिलाकर बोलना चाहिए कि अभिचार मुक्त कीजिए, मंत्र का प्रभाव मिले, बटुक भैरव कृपा प्राप्ति हो। रोज आपको काले कुत्ते को, चाहे कोई भी कुत्ता मिले, आवारा कुत्ता होना चाहिए, पालतू नहीं, उसको आप बिस्किट खिलाइए नमकीन। यह काम आप करके देखिए। ग्यारह ग्यारह दिन का तीन अनुष्ठान कीजिए, चाहे इक्कीस इक्कीस का तीन अनुष्ठान कीजिए, यथाशक्ति आप कीजिए इस अनुष्ठान को, आप पूरे तरीके से तंत्र से मुक्त हो जाएंगे। यह बिल्कुल सामान्य प्रयोग है। अक्षत जो आप संकल्प लिए थे, दीपक जो जल रहा था, जो थाली में आप रखे थे, उसको फिर आप मंदिर में किसी जगह में अच्छे से रख देंगे ताकि वह पूरा का पूरा जल जाए। और अक्षत जो संकल्प वाला था वो आप चाहें तो देवता को समर्पित कर दीजिए, जिनका भी श्री विग्रह हो, चाहे आप शिव जी के पास रख दीजिए, चाहे आप वहाँ कोई वृक्ष हो जो पूजा वूजा किया जाता हो, पीपल का कोई, वहाँ पर आप उसको चढ़ा करके छोड़ दीजिए, पैर नहीं लगना चाहिए। तो इस प्रकार से आप इन चीज़ों को कीजिए। कोई चीज़ छूट गया हो जो आपको समझ में ना आ रहा हो तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहाँ मैसेज करके पूछ लीजिए और इस चीज़ को कीजिए। किसी भी प्रकार की डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, इस प्रयोग का कोई भी तिर्यक प्रभाव नहीं है, कुछ भी दिक्कत आपको नहीं होगा। आप संकल्प लेकर के बटुक भैरव पे पूरी तरीके से उन पर समर्पण के साथ आप इस चीज़ को कीजिए, उनकी कृपा से आपका रक्षण अवश्य होगा। जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव।